नमस्कार दोस्तों मैं हूं मन्दार और आप सब का कगते मेरे चैनल इट्समाटेक में आज के इस वीडियो में हम डीटेल रिव्यू करेंगे बॉश के आडवांस आडवांस आक्वाटेक 140 का दोस्तों इस मशिन का अन्बॉक्स वीडियो में अल्रडी बना चुका हूँ वह आपने नहीं देखा होगा तो उसकी लिंक यह उपर दे रहा हूँ और डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसे मेंशन कर दूंगा तो आईए अब इसकी डीटेल्स देखते हैं तो दोस्तों जैसे कि आप यहां पर क्लियरली देख सकते हैं यह मशिन बॉश के एडवांस रेंज म का पाइला मशीन है जो की 140 बर प्रेश्यर देता है इस मशिन में जो हमें में एसे सरी आती है जो कि इसके प्रेशर क्लिनिंग के परपस के लिए यूज होती है वो तीन है यह इसका रोटरी नोजल यह एक एड़स्टेबल फ्लाट नोजल और तीसरी यह हाई प्रेशर फोम गन दोस्तों इस मशिन की सबसे बड़ी प्लस पॉइंट वो है इसकी मोटर इस मशिन में 2100 वैट की इंड़क्शन मोटर है उसी के साथ इस मशिन को 450 लिटर्स पर अवर क फ्लोरेट है इस मशिन की और एक खुबी यह है इसकी जो प्रेशर होस हमें दी है वह इस प्रकार से यह रोटरी सिस्टिम से यहां पर अटेच की है यह मशिन की डिजाइन कुछ इस प्रकार से बनाई गई है कि इसकी सारे आसी सरी हाई प्रेशर फोमिंग गन उसके साथ औ ट्रिगर छोड़ते हैं मशीन प्रेशर सेंस करके खुद बखुद बंध हो जाता है यहां पर अध्सच कोई भी इलक्रिकल सिस्टीम इन्वार्ड नहीं है बस प्रेशर से ही हमारे मशीन कब चालू और बंध होना है यह निश्चित करता है बाकी सारी मशीन की तरह ही यह सारी कनेक्शन बोश की क्विट कनेक्ट टेकनलोजी के साथ हैं दोस्तों इसके साथ जो आने वाली गन है यहां नीचली तरफ ट्रिगर लॉक दिया है तो अगर हम इस तरह से उसे लॉक करें तो हमारा ट्रिगर लॉक हो जाता है सेफटी के हो जाती है एक पार्ट यहां पर स्टोर हो जाता है और दूसरा नीचे गुरू है इसमें यह जाता है और यहां उपर यह अटक जाता है तो यह मशीन जब हम इस्तमाल करते हैं तब उसकी सारी accessories हम machine के साथ ही सब ज़गा पे carry कर सकते हैं दोस्तों और इस machine के खास बात ये है कि इसकी जो ये pipe है normal universal series के machine से compare करें तो मोटी है और उसी के साथ इसाथ इसकी जो armor है वो Bosch की website के हिसाब से metallic है तो अगर हम इस इस मशिन के ड्रॉबक्स के बारे में बात करें, पहली सबसी बड़ी ड्रॉबक्स में ये कहूंगा, कि इसकी जो पूरी बील्ड है, वो प्लास्टिक में की है, हाला कि उनकी यूनिवर्सल सीरीज की मशिन्स में वो ठीक है, क्योंकि यहां से उनकी केबल नहीं आती जाती है, अगर आप इधर गौर से देखे, तो दो तीन बार यूज करने के बाद ही, इधर बहुत सारे स्क्राचेश के निसान है, जो कि ये वायर इधर घिसने के कारण हुए है, उसे के साथ उन्होंने जो ये प्रेशर होस वाइंड करने के लिए जो सिस्टिम दी है, वो पूरी त मशीन से अल्मोस्ट डबल है, ये मशीन बहुत ज्यादा हेवी है, लगबख 18-85 किलो की है, इस मशीन को 2100 वैट की मोटर होने के कारण, आपको ये सुनिश्चिक करना पड़ेगा, कि आप इसे ऐसे 15 अम्टेर के कनेक्शन के साथ कनेक करते हो, जिसमें बड़ी MCP लगी हो और आपका ब्रेकर ट्रिपना हो, इसकी जो ये गन है, उसको रोटेशन के लिए कोई अटेचमेंट नहीं है, तो ये फिक्स एंगल पे काम करती है, और इसे अगर आपको पानी का एंगल बदलना है, तो आपको हाथ से इसे हिलना पड़ेगा, और एक बात मैं कहना चाहूं की डिटेल टेस्टिंग करने के लिए, हम मेरे फ्रंट रेयाड के इन टाइल सेक्शन को यूज करेंगे, और देखेंगे कि इसकी क्लीनिंग कापासिटी क्या है, उसे के साथ हम मेरी फोर वीलर को भी क्लीन करके देखेंगे, जिसमें इस मशिन की सबसे जादा इस्तमाल की हुई दो यूज केसे टेस्ट हो जाएंगे, तो चलिए, वन बाए वन हम इसकी हर असेसेरी को टेस्ट करते हैं, इस मशिन को शुरू करने के पहले, हम इसके साथ आने वाले इस वाटर फिल्टर को अटेच करेंगे, उसके बाद यह जो आने वाली अटेश्मेंट है इस पहले डालना है, और यह जो निचली साइड है, उसे गार्डन होस में इस तरह से अंदर डालके, जब हम इसके पेज कसते हैं, तो यह लॉक हो जाता है, अब हमारा गार्डन होस इससे कनेक्टेड है, यह एक क्विक कनेक्ट सिस्टेम है, जिससे कि हम आसानी से इसको कर सकते हैं, यहां पर इस मशीन की on-off switch है, इस pipe को release करने के लिए मैं इस lock को खीचूंगा, इसे खोलते ही हमारी pipe कुछ इस प्रकार से free हो जाएगे, तो दस्ता अब मैंने इस मशीन को मेरे 15 ampere के power plug के साथ कनेक्ट किया है, हम यहां से इसे चालू करेंगे, और आप initially देख स इसकी आवाज काफी कम है, यह देखी, यह adjustable nozzle है, अगर आप इसको पूरी तरह से इस प्रकार से बन करें, तो आपको mist जैसी पानी की बहुचार मिलती है, और बिल्कुल soft तरीके से आता है, इससे आप चीजों को गिला कर सकते हैं काफी आसानी से, लेकिन अगर आप इस nozzle को पूरी तरह से खोल दे, जैसे कि मैंने यहाँ पे खोला है, तो मैं आपको यहाँ पे चेतावनी देना चाहता हूँ, यह nozzle इस तरह से खोलने के बाद, इसके सामने ना गाड़ी के paint surfaces को directly लाए, ना हाथ या कोई भी human part लाए, क्योंकि अब जो इसमें से आने वाली beam है, वो बहुत ज्यादा strong और high pressure वाली होती है, कुछ इस तरह से, तो यह देखिए, इस एरिया पे मैंने इसकी बहुचार किये, लेकिन यह बहुत ही, जब आपकी surface सक्त हो, इसके उपर के दाग भी बहुत ज्यादा पक्के हो, तो ही आप इसका इसका इस्तमाल किजिए, इस बात को सुनिशिक कीजिए, कि जब आप directly इस beam का use करते हो, तब आपका surface इसे जहल पाए, तो यह देखिए, कितनी बूरी तरह से, इन पत्तों को उसने damage किया है, कुछी सेकंदू में, आप car wash करने के लिए, इसी nozzle का प्रेयोक करोगे, इस बात का ज़रूर ध्यान रखिए, यह जो hose adjustment है, यह आप गाड़ी के तरफ इसे point करके बिल्कुल ना करें, जब machine चालू है, क्योंकि अगर गल्ती से आपने इसे पूरी तरह से खोल दिया, तो यह आपके गाड़ी के paint को ज़रूर नुकसान पहुचा सकती है, तो दोस्तों यह एक इट है, और यह इट में मैंने इस पानी के प्रेशर से मैंने इतना बड़ा चीरा बना है, तो यह देखिए, यह काफी सक्त इट है, लेकिन यह पानी के प्रेशर से इसे इतने आसान इसे काटता है, तो इस nozzle को हिला के आप intensity को change कर सकते हैं, और जितना abrasive आपको washing चाहिए, या आपको जितना abrasive cleaning force चाहिए, उसे adjust कर सकते हैं, तो आप देख सकते हैं, इसे मैंने ज्यादा प्रेशर से साफ किया हैं, और यह मैंने कम प्रेशर पे साफ किया है, तो इस nozzle के मदद से आपको multiple nozles का benefit मिलता है, तो दोस्तों nozzle के अगर बात आ रही है, मैं तो आपको दिखा दू, इस की nozzle की भी quick connect system है, तो अगर आप इस button को यहाँ पे दबाए, तो यह आसानी से निकल आता है, यह इसका adjustable nozzle है, यहाँ पे ऊपर की तरफ एक notch दी है, और यही notch इदर भी दी गई है, तो हमें बस इसे match करके लगाना है, तो आईए, अब हम इसे store करते हैं, और देखते हैं कि इसका rotary nozzle क्या करता है, तो यह जो rotary nozzle है, क्यूंकि pressure adjustment नहीं है, यह बहुत ज्यादा high intensity pressure के साथ काम करता है, बस आप इसे press fit करें, अगर आप बीच में देखें, तो यह देखिए, यह rotation हो रहा है, बहुत fast rotation हो रहा है, तो जो चीजे फ्लाट nozzle से ना निकले, आप rotary nozzle यूज़ कर सकते हैं, मैं आपको suggest करूंगा, कार के surfaces पे आप इसे इसे इस्तामाल ना करें, तो दोस्तों rotary nozzle हम इस्तामाल करेंगे, जबी भी हमें scrubbing cleaning की जरूरत हो, तो यह sort of scrubbing action भी देता है, पानी से, और उसे के साथ साफ भी करता है, यह देखिए, कितने आसाने से चन सेकुंदों में इसने इसे पूरी तरह से साफ कर लिया है, इस तरह से आप bucket से भी पानी लेके cleaning कर सकते हो, और ऐसी जगाओ पर पोच सकते हो, जहां पर नॉर्मली पानी अवेलेबल नहीं है, सिर्फ एक बात का ध्यान रखिए, कि पाइप की लेंद एक से देड़ मिटर से जादा ना हो, क्योंकि उसके बाद मोटर पे excessive strain पड़ेगा, इसकी high pressure foam cleaner और बाकी की cleaning performance हम अब कार को साफ करके देखेंगे, तो अदर भी same notch दिया गया है, हमने यहाँ पर इसे connect कर दिया, अब हम इस गाड़ी को foam करेंगे, इसके nozzle को कोई setting नहीं है, यह एक ही setting के साथ चलता है, अल्मोस्ट आधी bottle यूज़ कर ली है, तो हमारा शैंपू लगबख खतम हो चुका है, लेकिन हमारी गाड़ी भी हमारे शैंपू में कवर हो चुकी है, तो आप कह सकते हैं कि एक पूरी बॉटल में एक नॉर्मल कार धो के हो जाएगी, एक बार फोम खतम होने के बार मैं इसी अटेश्मेंट से पूरी गाड़ी लेकिन अब मैं इसके अग्जेस्टेबल नॉजल को लगा के पूरी गाड़ी क्लीम कर लेंगे। तो दोस्तों यह देखिए हमारी गाड़ी पूरी तरह से धोके हो चुकी है, जो मेरे एक्सपेक्टेशन थी इस मशीन के साथ, उससे कही ज़्यादा अच्छी तरह से यह परफॉर्म करता है, तो नो डाउट यह मशीन एक्वाटेक 3713 से बहुत ज़्यादा बहतर है, साइल है और पावरफुल भी है, तो मैं कहना चाहूंगा कि जिन लोगों का यूसेज ज्यादा है प्रेशर क्लीनर का, या फिर जिन के पास मल्टीपल वहिकल्स है, तो आप बेजीजक इस मशीन को खरीच सकते हैं, हर रुपया जो आप इसके लिए एक्स्ट्रा दे रहे हो, उसक दुसरे मशीन को मतलब एक्वाटक उनिवर्सल 3713 या 3712 इस सीरीज के मशीन को कंसिडर करी सकते हैं, तो दस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आपने इस मशीन के बारे में सारी तीजों को जान लिया होगा, अगर आपके कोई डाउट्स ह मैं पूछना बिल्कुल ना भूले, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं उसके जवाब दूँ, आपने मेरे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है, तो सस्क्राइब करना ना भूले, इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए, और मेरी अगली इंफोमेटिव वीडियो को म इस ना करने के लिए बेल आइकोन दबाना बिल्कुल ना हो ले, तो अगली बार फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, धन्यवाद,